Hello friends, welcome to stream study by Kumar Verma. Friends, current affair के सीरीज़ को आरआरबी एनटीपीसी को ध्यान में रखते हुए मैं स्टार्ट कर रहा हूं और यह current affairs का सीरीज़ आपको नियमित रूप से मिलता रहेगा। यह current affairs का सीरीज़ न केवल आरआरबी एनटीपीसी को कवर करेगा बल्कि जितने भी प्रकार के वनडे एग्जामिनेशन होते हैं उन सभी को कवर करेगा। और आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से आप लोग जितने भी प्रकार के नागरिक सम्मान पुरस्कार होते हैं उन सभी पुरस्कारों के बारे में समझ जाओगे, जान जाओगे और आज के बाद फिर आपको दोबारा से इनके बारे में स्टैटिक की जानकारी कहीं और से लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैंने जो भी इसमें टर्म उठाया है उससे संबंधित जितना भी स्टैटिक जीके हो सकता है उसको भी मैंने शामिल कर लिया है ताकि आपका कोई भी प्रश्न छूटने ना पाए। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले नागरिक सम्मान में हम लोग बात करेंगे bharat ratna क्या होता है। ठीक है, देखिए दोस्तों, bharat ratna लिखा हुआ है। bharat ratna अगर बात करें दोस्तों तो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कहा जाता है। यानी अगर कोई व्यक्ति bharat ratna से सम्मानित होता है तो उसे कहा जाता है कि वो सर्वोच्च नागरिक सम्मान से पुरस्कृत हुआ है और इसे राष्ट्रीय सेवा के क्षेत्र में दिया जाता है। ये बात याद रखना है आपको। क्षेत्र क्या होता है? खेल, कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा। ठीक है, अगर इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, और जब स्थापना हुई तो उस समय जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे, नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी इन्हीं के देखरेख में bharat ratna पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। और जब शुरुआत की गई तो सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में चूंकि शुरुआत हुई तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में प्रथम अलंकृत भी किया गया किसको? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को। यानी सबसे पहले bharat ratna पुरस्कार किसे दिया गया तो भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया था। ठीक है, याद रहेगा आपको, भूलेगा नहीं। ठीक है, याद रखिएगा। ये आपका स्टैटिक हो गया। थोड़ा सा bharat ratna के बारे में आपको बताता हूँ दोस्तों। जो इसमें पदक दिया जाता है उसमें एक, जैसा कि आप इमेज में ध्यान से देख लीजिए, जो पदक होता है वह एक पीपल के पत्ते के आकार का होता है, उसी के जैसा होता है। उस पर पीपल के पत्ते के एक साइड में सूर्य होता है, सूर्य का चिन्ह बना होता है जैसा कि आप देख रहे हैं, और नीचे देवनागरी लिपि में, ठीक है, लिखा गया है। और दूसरे साइड में अगर बात करें तो दूसरे साइड में दोस्तों देवनागरी लिपि में ही भारत का जो आपका राष्ट्रीय चिन्ह है उसको इंगित किया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, तो आगे बात करते हैं। 2019 में अगर हम बात करें तो 2019 में दोस्तों अंतिम अलंकृत है, क्योंकि 2020 में bharat ratna पुरस्कार किसी भी व्यक्ति को दिया नहीं गया। अर्थात कहने का मतलब ये हुआ कि कोरोना पेंडेमिक में bharat ratna पुरस्कार की घोषणा नहीं की गई थी। ठीक है, इसलिए किसी भी व्यक्ति को 2020 में bharat ratna पुरस्कार नहीं मिला।
ठीक है, थोड़ा सा बात करते हैं 2019 के बारे में। तो 2019 में जब पुरस्कार दिया गया था bharat ratna, तो यह टोटल तीन व्यक्तियों को प्रदान किया गया था। पहला व्यक्ति कौन है? दादा नानाजी देशमुख, दूसरे हैं भूपेन हजारिका और तीसरे प्रणब मुखर्जी। ठीक है, हालांकि अभी तो प्रणब मुखर्जी जी की आ, का देहांत हो चुका है। ठीक है, तो नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका और प्रणब मुखर्जी, इन तीनों लोगों को मिला था 2019 में bharat ratna सम्मान। अब नानाजी देशमुख को किस क्षेत्र में मिला था? तो ये समाज सेवा के क्षेत्र में मिला था। क्यों? क्योंकि ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थे। ठीक है, तो समाज सेवा के क्षेत्र में इनको मरणोपरांत, ध्यान से देखिएगा, मरणोपरांत दिया गया था 2019 में। और भूपेन हजारिका को भी मरणोपरांत ही दिया गया था। ठीक है, और ये संबंध किससे रखते हैं? तो ये संबंध रखते हैं कला से, यानी कला के क्षेत्र में इन्होंने बहुत बढ़िया योगदान दिया था। यानी यह एक गायक, संगीतकार, कवि और फिल्म निर्माता थे। ठीक है, दोनों लोगों को मरणोपरांत दिया गया। एक बात आपको यहाँ फैक्ट याद रखना है कि जब bharat ratna स्टार्ट किया गया तो उस समय ऐसा कोई नियम कानून नहीं था कि मरणोपरांत किसी व्यक्ति को दिया जाए, देने का प्रावधान नहीं था। लेकिन 1955 ईस्वी में, ध्यान रखिएगा, 1955 ईस्वी में यह शुरुआत कर दिया गया कि चलो भाई मरणोपरांत भी दिया जाएगा, यानी मरने के बाद भी व्यक्ति को bharat ratna सम्मान दिया जाएगा। ठीक है, तो 1955 से स्टार्ट हुआ था। तो तीनों लोगों का नाम याद रखिएगा। प्रणब मुखर्जी की अगर बात करें तो दोस्तों यह 2012 से 17 के बीच में तेरहवें राष्ट्रपति थे भारत के। ठीक है, तेरहवें राष्ट्रपति थे। और यह bharat ratna पाने वाले अगर बात किया जाए तो यह छठवें राष्ट्रपति हैं, यानी अब तक पांच लोगों को मिल चुका है और ये कौवे नंबर के हैं तो ये छठवें नंबर के हैं। ये भी आपको याद रखना है भैया। और इनको किस क्षेत्र में दिया गया था? समाज सेवा के क्षेत्र में दिया गया था। ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, भूलना नहीं है। अब आगे एक फैक्ट और याद रखिएगा, अगर bharat ratna पुरस्कार की बात करें तो एक वर्ष में अधिकतम केवल तीन लोगों को ही प्रदान किया जा सकता है, इससे ज़्यादा नहीं किया जा सकता है। ठीक है, I hope कि आपको bharat ratna से संबंधित जितने भी फैक्ट थे मैंने आपको बता दिया। 2019 का करंट है तो उसको आप दिमाग में रख रखिएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं पद्म पुरस्कार के बारे में कि पद्म पुरस्कार क्या होता है और 2020 में किनको किनको दिया गया पद्म पुरस्कार। ठीक है, तो पद्म पुरस्कारों की अगर बात करें तो भारत का ये सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक कहा जाता है। कौन सा? पद्म पुरस्कार। ठीक है, और यह भी दिया जाता है कला, समाज सेवा, लोक कार्य, विज्ञान और इंजीनियरिंग, चिकित्सा, साहित्य, सिविल सेवा इत्यादि के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। यानी इस क्षेत्र में अगर कोई व्यक्ति बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है, विशिष्ट योगदान अपना दे रहा है, तो उसे पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, पद्म पुरस्कार को आप पिक्चर में देख भी लीजिए। ठीक है, पद्म पुरस्कार की तीन श्रेणियां होती हैं, तीनों श्रेणियों को दिखाया गया है पिक्चर में। एक padma bibhushan है, दूसरा padma bhushan है, तीसरा padma shree है। ठीक है, चलिए हम लोग अब बात करते हैं थोड़ा सा स्टैटिक के बारे में। ठीक है, थोड़ा सा करंट के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर पद्म पुरस्कार की अगर बात किया जाए दोस्तों तो तीन श्रेणियों में इसे बांटा गया है, यानी तीन श्रेणियों में पद्म पुरस्कार प्रदान किया जाता है। पहला जो श्रेणी है वो padma bibhushan है, और दूसरी श्रेणी है padma bhushan, तीसरी श्रेणी है padma shree.
अब यहाँ ध्यान से सुनिएगा, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो होता है वो bharat ratna होता है, और भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा होता है? तो padma bibhushan होता है। और भारत का तीसरा padma bibhushan, और भारत का चौथा तो padma shree होता है। अब 2020 में अगर बात करें तो 2020 में टोटल जो दिया गया था padma bibhushan 7 लोगों को दिया गया। ये डाटा बड़ा इंपॉर्टेंट है। और padma bhushan जो दिया गया था 16 लोगों को दिया गया था, और padma shree 118 लोगों को दिया गया था। ठीक है, अगर टोटल आप काउंट करेंगे ना तो टोटल 141 आएगा, यानी टोटल 141 लोगों को यह पुरस्कार बांटा गया है। बात समझे? तो आप याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं, एक एक करके हम लोग बात करते हैं। पहले स्टैटिक की बात करेंगे, फिर करंट की बात करेंगे। अगर हम padma bibhushan की बात करें फ्रेंड्स, ठीक है, तो padma bibhushan के बारे में स्टैटिक यह है कि देखिए bharat ratna के बाद यह दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कहा जाता है, यानी पहले नंबर पर bharat ratna, दूसरे नंबर पर padma bibhushan, और यह असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। 2020 में कुल 7 व्यक्तियों को दिया गया, जैसा कि अभी आपने देखा। अब इन सातों का नाम आपको याद रखना है भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है सातों का नाम। पहले नंबर पे नाम आता है अरुण जेटली, इनको मरणोपरांत दिया गया। सुषमा स्वराज मरणोपरांत, विश्वेश तीर्थ स्वामी मरणोपरांत, जॉर्ज फर्नांडिस मरणोपरांत। यानी 4 व्यक्ति ऐसे हैं जिनको मरणोपरांत दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अभी आर ओ आर ओ का पेपर हुआ था तो उस पेपर में क्वेश्चन आया था कि जो padma bibhushan पुरस्कार है वह मरणोपरांत कितने लोगों को दिया गया, तो आंसर क्या होगा? 4 लोगों को। चारों का नाम याद रखिएगा, अरुण जेटली, सुषमा स्वराज, विश्वेश तीर्थ स्वामी, जॉर्ज फर्नांडिस। और पांचवें नंबर पर नाम आता है अनिरुद्ध जगन्नाथ, एमसी मेरीकाम और पंडित छन्नूलाल मिश्रा। अरुण जेटली की बात करें तो इनको मरणोपरांत दिया गया, ये पूर्व वित्त मंत्री थे। सुषमा स्वराज की बात करें तो पूर्व रक्षा मंत्री थी। और विश्वेश तीर्थ स्वामी की बात करें तो पेशावर मठ के प्रमुख थे। ये थोड़े से इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा पिक्चर में देख लीजिए। जो पिक्चर में देख रहे हैं नरेंद्र मोदी जी, यानी प्रधानमंत्री के साथ जो है जो ये व्यक्ति बैठे हैं, यही हैं पेशावर मठ के प्रमुख, नाम है विश्वेश तीर्थ स्वामी। इनको मरणोपरांत दिया गया है और ऐसा कहा जाता है कि यह नरेंद्र मोदी जी के गुरु हैं। ठीक है, यानी नरेंद्र मोदी जी के गुरु कौन माने जाते हैं तो विश्वेश तीर्थ स्वामी को माना जाता है, याद रखिएगा। जॉर्ज फर्नांडिस की अगर बात करें तो यह पूर्व रक्षा मंत्री, रेल मंत्री थे। और अनिरुद्ध जगन्नाथ की बात करें तो 2014 से 17 तक मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं। ठीक है, अगर दोस्तों हम लोग मॉरिशस की बात करें तो मॉरिशस जो है यह अफ्रीका जो महाद्वीप है उसका एक द्वीपीय देश है जो अफ्रीका के पूरब में स्थित है, यानी जहां मेडागास्कर पड़ता है, मेडागास्कर के थोड़ा सा ऊपर है ना, उत्तर दिशा में। तो मॉरिशस जो है ये अफ्रीका महाद्वीप का एक छोटा सा द्वीपीय देश है और इस द्वीपीय देश पर ज़्यादातर भारतीय रहते हैं, यानी ज़्यादातर अपने यूपी बिहार के लोग रहते हैं। ठीक है, और यहाँ के जो भी प्रधानमंत्री होते हैं ये भारतीय मूल के ही होते हैं। तो अनिरुद्ध जगन्नाथ को जो 2014 से 17 तक प्रधानमंत्री रहे हैं, इनको प्रदान किया गया।
एमसी मेरी कॉम बहुत प्रसिद्ध नाम है, आप जानते होंगे, प्रसिद्ध बॉक्सर खिलाड़ी हैं, ठीक है, और इनको पुरस्कार दिया गया है। और पंडित छन्नूलाल मिश्रा, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप रट लीजिएगा। पंडित छन्नूलाल मिश्रा को यह प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक हैं, ठीक है, इनको प्रदान किया गया है। तो यहाँ से क्वेश्चन ये बनता है, सवाल अब मैं ये कर रहा हूँ भैया कि ये बताइए padma bibhushan पुरस्कार मरने के बाद कितने लोगों को दिया गया, तो आप कहेंगे चार लोगों को दिया गया। और वैसे टोटल कितने लोगों को दिया गया, तो आप कहेंगे सात लोगों को दिया गया। I hope आपको ये समझ में आ गया है। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, पंडित पंडित छन्नूलाल मिश्रा यही हैं, ठीक है, ये प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक हैं, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं padma bhushan के बारे में। padma bhushan की बात करें तो देखिए पहले नंबर पर भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार bharat ratna, दूसरे नंबर पर padma bibhushan और तीसरे नंबर पर कौन सा है, padma bhushan है। तो यहाँ पर लिखा है भारत की ओर से दिया जाने वाला तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कहा जाता है और यह उत्कृष्ट कोटि और विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है, ये बात याद रखना है। और वर्ष 2020 में अगर बात करें तो टोटल 16 आदमियों को दिया गया। अब मैटर ये फंसता है कि क्या 16 आदमियों का नाम रखना जरूरी है? नहीं, 16 आदमियों का नाम रखना जरूरी नहीं है, ठीक है। केवल कुछ मैंने इंपॉर्टेंट मैंने नाम इसमें चूज कर लिया है, ठीक है, जो कि परीक्षा के व्यू से, पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये ये जो मैंने नाम लिखा है टोटल चार नाम, ये आपको रटना है। देखिए वन टू, यहाँ थ्री होना चाहिए, यहाँ फोर होना चाहिए, ठीक है, चार नाम आपको रटना है। ये गलत हो गया लिखने में। तो पहला नाम आता है आनंद महिंद्रा का, ठीक है। आनंद महिंद्रा की बात करें दोस्तों तो ये महिंद्रा समूह के प्रबंध निदेशक एवं अध्यक्ष हैं। वर्तमान में अगर बात किया जाए आनंद जो महिंद्रा जो आनंद महिंद्रा हैं वह महिंद्रा समूह के क्या हैं, प्रबंधक निदेशक यानी मैनेजिंग डायरेक्टर और साथ में क्या है, अध्यक्ष भी हैं, ठीक है। साथ में मनोहर पर्रिकर को मिला है, मरणोपरांत मिला है, लेकिन इनको याद रखिएगा। और ये तीन बार गोवा के सीएम रहे, सीएम मतलब चीफ मिनिस्टर यानी मुख्यमंत्री पद पर तीन बार ये कार्यरत रहे हैं मनोहर पर्रिकर, ठीक है। पीवी सिंधु के बारे में आप जानते होंगे, इनको भी padma bhushan पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, बहुत फेमस हैं, ठीक है। और वेणु श्रीनिवासन को भी दिया गया है और यह एक भारतीय उद्योगपति हैं और जो टीवीएस समूह है उसके अध्यक्ष भी हैं। टीवीएस समूह जो टीवीएस मोटर है ना, तो उसके ये अध्यक्ष भी हैं, यानी चेयरमैन भी हैं इसके। तो ये चार नाम आपको यहाँ पर रट जाना है। बाकी अगर आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, ठीक है, नेट से आप निकाल के देख लीजिएगा बाकी नाम, लेकिन ये चार नाम इंपॉर्टेंट है। बाकी जो है टोटल सोलह आदमियों का नाम रटना बड़ा जो है कठिन काम है, है ना। रट रट तो लेंगे लेकिन यह है कि बाद में भूल जाएगा। तो ये चार नाम जो मैंने बताया है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो चारों का नाम आपको याद रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं padma shree के बारे में। padma shree की अगर बात करें तो padma shree जो दोस्तों होता है भारत के नागरिक पुरस्कारों में चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कहा जाता है, ठीक है, चौथा है, चौथे नंबर पर सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार माना जाता है।
एक बात याद रखना कि भारत की ओर से सिर्फ भारतीय नागरिकों को दिया जाता है, ठीक है, केवल और केवल भारतीय नागरिकों को यह पुरस्कार दिया जाता है padma shree. और वर्ष 2020 में 118 आदमियों को दिया गया है, यानी करंट की अगर वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में टोटल 118 आदमियों को प्रदान किया गया है। तो क्या प्रश्न ये बनता है कि 118 का नाम याद रखना जरूरी है? नहीं भाई, 118 का नाम याद करना जरूरी नहीं है। मैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नाम लिखा हूँ, ये आपको रटना है, ठीक है। इतने में आपका काम हो जाएगा, पेपर में आपको मिल जाएगा पक्का है। अगर ये आप पूरा वीडियो देख लेंगे और आप पेपर देते हैं तो एक दो क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। चल-, चलिए अब बात करते हैं padma shree में सबसे पहले नाम आता है जहीर खान का। जहीर खान का नाम आप सुने होंगे, है ना, लेफ्टी बॉलर थे, बॉलर मतलब ये रहे हैं, रहे हैं मतलब थे, अब तो ये अपना संन्यास ले लिए हैं जहीर खान। तो ये पूर्व क्रिकेटर थे और बॉलिंग करते थे, तो इनको मिला है padma shree. और अब्दुल जब्बार को मिला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं अब्दुल जब्बार। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि दोस्तों यह सामाजिक कार्यकर्ता हैं, मतलब सामाजिक कार्यकर्ता थे और इनको मरने के बाद मरणोपरांत उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में जो भोपाल गैस त्रासदी हुआ था उससे जो प्रभावित लोग थे, तो जो भोपाल गैस त्रासदी हुआ था उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था, और वहाँ पर ये त्रासदी हुआ क्या, तो वहाँ पर मिथाइल आइसोसाइनाइड एक गैस का स्रावण हुआ था, रिसाव हुआ था। कौन सा? मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का। तो उससे बहुत ज़्यादा लोग प्रभावित हो गए थे। तो उन्हीं प्रभावित लोगों के लिए जीवन भर इन्होंने संघर्ष किया। जैसा कि आप पिक्चर में देखिए, है ना, बीच में जो कैंडल लिए खड़े हैं यही है अब्दुल जब्बार, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है ये, जीवन भर यह इन्हीं लोगों के लिए काम किए हैं, इन्हीं लोगों के लिए संघर्ष किए, इसीलिए इनको जो है, अ, padma shree पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है, बात समझे। अगला नाम आता है करण जौहर का। करण जौहर के बारे में जानते होंगे, यह निर्देशक हैं, ठीक है, बॉलीवुड में, और एकता कपूर भी बॉलीवुड में निर्देशक ही हैं, इनको भी मिला है। और कंगना रनौत इनको भी मिला है। और इस बार के आर ओ ए आर ओ के पेपर में क्वेश्चन आया भी था, ठीक है। क्वेश्चन ये किया था कि कंगना रनौत को कौन सा पुरस्कार दिया गया, तो कौन सा दिया गया? padma shree दिया गया, ठीक है ना, padma shree पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया। तो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं। आगे बात करते हैं रानी रामपाल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है रानी रानी रामपाल, क्यों? क्योंकि यह हॉकी से संबंधित हैं और साथ में इनको हॉकी की रानी भी कहा जाता है। हॉकी की रानी किसे कहा जाता है? तो रानी रामपाल को। और अगर आपसे क्वेश्चन ये किया जाए कि हॉकी के जादूगर नाम से फेमस कौन है, तो ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता था, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है हॉकी की रानी किसे कहते हैं, तो आप कहेंगे रानी रामपाल को कहते हैं। और वर्तमान में अगर बात करें तो हॉकी टीम की कप्तान भी हैं, यानी वर्तमान में करंट सिचुएशन में बात करें हॉकी टीम की कप्तान कौन है, तो आप कहेंगे रानी रामपाल हैं, ठीक है। इनको कौन सा पुरस्कार मिला है, तो इन्हें मिला है padma shree, ठीक है। आगे बात करते हैं, एक और इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, नाम है जीतू राय। जीतू राय ये निशानेबाज हैं, यानी शूटिंग करते हैं। बेसिकली दोस्तों यह नेपाली मूल के शूटर हैं, है ना, नेपाली मूल के शूटर हैं जो भारत के लिए खेलते हैं, यानी भारत के लिए खेलने का काम करते हैं। एक बात ये याद रखना है, नीचे वाला जो लाइन है बड़ा इंपॉर्टेंट है, 2016 में उन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया।
राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की बात किया जाए तो यह भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार माना जाता है। भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार किसे माना जाता है? तो राजीव गांधी खेल पुरस्कार को माना जाता है। कौन सा कौन सा? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सर्वोच्च पुरस्कार है भैया, याद रखिएगा, भूलना नहीं है, ठीक है, राजीव गांधी। और बेसिकली अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पिछले चार वर्षों में खेल के क्षेत्र में जो उत्कृष्ट प्रदर्शन करता है उसी खिलाड़ी को दिया जाता है। इसकी शुरुआत जो हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे ईस्वी के बीच में हुई थी, ठीक है। और सबसे पहले जो पुरस्कार दिया गया था राजीव गांधी, अगर बात करें तो शतरंजन ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद को यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। इसके बारे में फैक्ट बोल दिया हूँ, उसको नोट डाउन कर लीजिएगा। आगे बात करते हैं तरुणदीप राय का। तो तरुणदीप राय को भी पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये तीरंदाज से संबंधित हैं, तीरंदाज जिसको आर्टरीज बोलते हैं, ठीक है, आर्टरी, ठीक है। उसके बाद है अदनान सामी। अदनान सामी की बात करें तो अदनान सामी को भी पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह बहुत इंपॉर्टेंट नाम नहीं है, लेकिन इनको समझ लीजिए, जान लीजिए। यहाँ पर गायक, संगीतकार, अभिनेता, ये सब हैं, ठीक है, इनको दिया गया। बात समझिए आप। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और आज का जो वीडियो है ये बेसिकली आपने केवल ये सीखा इस वीडियो के माध्यम से कि भारत में कौन-कौन से नागरिक सम्मान होते हैं और उस नागरिक सम्मान में क्या-क्या स्टैटिक जीके है और क्या-क्या करंट अफेयर है, तो दोनों मैंने कवर कर लिया है। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। इसी के साथ thank you so much, take care, bye bye, good night, जय हिंद।